जय हिंद विद्यार्थियों, मैं रामनाथ पटले इस यूट्यूब चैनल Masab Ji में आपका स्वागत करता हूं। विद्यार्थियों, आज के इस कालखंड में हम कक्षा दसवीं की बोर्ड परीक्षा में सम्मिलित होने वाले विद्यार्थियों के लिए हिंदी विषय के गत वर्ष के प्रश्न पत्र तथा माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा जारी आदर्श उत्तर के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। आज के इस वीडियो में जिन आदर्श उत्तरों की जानकारी हम आपको देंगे, यह माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा जारी मार्किंग स्कीम में दिए गए हैं, जो कि मूल्यांकनकर्ता शिक्षकों को बोर्ड द्वारा प्रदान किए जाते हैं। तो यह आदर्श उत्तर आपको अधिकाधिक अंक लेने में तथा सही तरीके से आप कैसे उत्तर लिखें कि आपको पूरे अंक मिलें, इसके लिए बहुत ही सहायक सिद्ध होने वाले हैं। तो वीडियो को स्किप ना करते हुए इसे अंत तक अवश्य देखें। साथ ही आग्रह है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिए, जिससे कि आपको Masab Ji के आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। हाई स्कूल मुख्य परीक्षा का हिंदी विषय का यह प्रश्न पत्र के प्रारंभ में यहाँ पर कुछ निर्देश दिए गए हैं और जैसा कि आप जानते हैं, यह प्रश्न पत्र कुल पचहत्तर अंकों का है, जिसमें प्रश्न क्रमांक एक से पाँच तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, जिसमें प्रत्येक उप प्रश्न पर एक एक अंक आवंटित है। इस तरह कुल तीस अंक प्रश्न क्रमांक एक से पाँच तक पर आवंटित हैं। प्रश्न क्रमांक छह से सत्रह तक अतिलघुत्तरीय प्रश्न है और प्रत्येक प्रश्न पर दो दो अंक आवंटित हैं और इनके लिए शब्द सीमा तीस शब्द है। प्रश्न क्रमांक अठारह से बीस तक लघु उत्तरीय प्रश्न हैं, प्रत्येक पर तीन अंक आवंटित हैं और उत्तर लिखने के लिए शब्द सीमा है पचहत्तर शब्द। प्रश्न क्रमांक 21 से 23 तक विश्लेषणात्मक प्रश्न है, यानी इनको हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कह सकते हैं। इन पर चार चार अंक निर्धारित हैं और उत्तर लिखने के लिए शब्द सीमा है 120 शब्द। विद्यार्थियों, यदि हम दी गई शब्द सीमा में उत्तर लिखते हैं तो हमें पूरे अंक मिलने की शत प्रतिशत संभावना होती है, इसलिए आप प्रयास करें निर्धारित शब्द सीमा में ही प्रश्नों के उत्तर लिखें। यह प्रश्न पत्र सेट ए है। इसी प्रकार आपको ए, बी तथा सी, डी इन चार सेट में से कोई एक सेट का प्रश्न पत्र प्रदान किया जाएगा। सभी प्रश्न पत्रों में प्रश्न एक जैसे ही होंगे, केवल उनका क्रम अलग-अलग होगा। हम इन प्रश्नों के उत्तर आपको बोर्ड द्वारा जारी की गई मार्किंग स्कीम यानी आदर्श उत्तर पुस्तिका के तहत ही बताने जा रहे हैं। तो प्रश्न क्रमांक एक है, सही विकल्प का चयन कर लिखिए। नंबर एक, रीतिकाल के कवि थे अ भूषण, जयशंकर प्रसाद, जगमोहन सिंह और अज्ञेय। तो यहाँ सही उत्तर है अ भूषण। दूसरा, तुलसीदास की रचना है सूरसागर, झरना, विनय पत्रिका और गीतिका। विनय पत्रिका सही उत्तर सा है।
तीसरा है, दसवें रस का नाम है श्रृंगार, वीर, भयानक तथा वात्सल्य। इनमें सही उत्तर है द वात्सल्य। चौथा, बाल गोविंद भगत साहब मानते थे अ सूरदास, ब तुलसीदास, स नागार्जुन और द कबीर। तो यहाँ पर सही उत्तर है द कबीर। पांचवा, वह धीरे धीरे चलने लगा, इस वाक्य में क्रिया विशेषण का भेद है अ परिमाणात्मक, रीतिवाचक, स्थानवाचक और द कालवाचक। तो सही उत्तर है ब रीतिवाचक। छठवां, बालक तारकेश्वर नाथ को उसके पिता टीका लगाते थे अ चंदन का, ब रोली का, स भभूत का और द कुमकुम का। तो सही उत्तर है स भभूत का। प्रश्न क्रमांक दो, रिक्त स्थानों में सही विकल्प का चयन कर लिखिए। नंबर एक, सूरदास के खालिस्तान गुरु थे, तो यहाँ हम लिखेंगे वल्लभाचार्य। दूसरा, चौपाई छंद की प्रत्येक पंक्ति में खालिस्तान मात्राएं होती हैं, तो यहाँ पर सही उत्तर है सोलह। प्रबंध काव्य के भेद होते हैं दो। प्रतिमा बनाने वाले का नाम खालिस्तान था मोतीलाल। संधि के खालिस्तान भेद होते हैं तीन। हिमालय की तीसरी सबसे बड़ी चोटी खालिस्तान है कंचनजंघा। प्रश्न क्रमांक तीन है, सही जोड़ी मिलाकर लिखिए। कालम आ में लिखे कथनों की जोड़ी कालम बा से बनाएंगे। कालम आ में पहले नंबर पर है कामायनी, कामायनी की जोड़ी हम बनाएंगे सा जयशंकर प्रसाद से। दूसरा, मानवीय क्रियाओं का आरोप की जोड़ी द मानवीकरण। गद्य की प्रमुख विधाएं की जोड़ी ई निबंध। लखनवी अंदाज की जोड़ी अ यशपाल से। अंधे की लाठी की जोड़ी बड़ी ई एकमात्र सहारा। और मैं क्यों लिखता हूँ की जोड़ी ब अज्ञेय से बनाएंगे। प्रश्न क्रमांक चार है, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। नंबर एक, कवि निराला ने बादलों की तुलना किससे की है? तो उत्तर में हम लिखेंगे कवि निराला ने बादलों की तुलना काले घुंघराले बालों से की है। दूसरा, रस के कितने अंग होते हैं? तो हम लिखेंगे रस के चार अंग होते हैं। गद्य की तीन गौण विधाएं लिखिए। गद्य की तीन गौण विधाएं हैं जीवनी, आत्मकथा और संस्मरण। चौथा, समास के कितने भेद होते हैं? समास के छह भेद होते हैं। पांचवा, एक अनार सौ बीमार का अर्थ लिखिए। एक अनार सौ बीमार का अर्थ है चीज कम और चाहने वाले बहुत। और छठवां, भोलेनाथ के पिताजी गंगा में आटे की कितनी गोलियां प्रवाहित करते थे? तो भोलेनाथ के पिताजी गंगा में आटे की 500 गोलियां प्रवाहित करते थे। इसमें आप एक शब्द लिख करके ही ना छोड़ दें, बल्कि पूरा वाक्य बना करके उत्तर लिखेंगे तो आपको पूरे अंक मिलेंगे। प्रश्न क्रमांक पांच, सत्य असत्य चयन कर लिखिए। नंबर एक, मुख्य गायक के स्वर चट्टान जैसे भारी और गंभीर थे, सत्य। दूसरा, दोहा एक सममात्रिक छंद है, असत्य। तीसरा, आदमी ने पहले पहल आग का आविष्कार किया था, सत्य।
चौथा, जो जीता ना जा सके उसे अजेय कहते हैं, सत्य। पांचवा, प्रेयर व्हील को घुमाने से पाप नहीं धुलते हैं, असत्य। और छठवां, हिरोशिमा में परमाणु बम गिरा था, सत्य। विद्यार्थियों, यह जो उत्तर है बोर्ड परीक्षा की मार्किंग स्कीम यानी आदर्श उत्तर पुस्तिका से हमने लिया है। अगर आपको किसी प्रश्न के उत्तर में कोई कंफ्यूजन है तो आप अपने विषय शिक्षक से भी इसे क्लियर कर सकते हैं। आज का यह वीडियो थोड़ा बड़ा होने जा रहा है, लेकिन आप स्किप ना करते हुए पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको परीक्षा में आदर्श उत्तर कैसे लिखें इसका पूर्वाभ्यास अच्छी तरह हो जाएगा। तो आइए देखते हैं प्रश्न क्रमांक छः, प्रगतिवादी काव्य की प्रमुख दो विशेषताएं लिखिए अथवा रीतिकाल की कोई दो विशेषताएं लिखिए। तो दो अंक वाले प्रश्न के उत्तर में देखिए यहाँ किस तरह आदर्श उत्तर दिया हुआ है। प्रगतिवादी काव्य की विशेषताएं इस प्रकार हैं। नंबर एक, शोषकों के प्रति विद्रोह और शोषितों से सहानुभूति की भावना थी। दूसरा, आर्थिक व सामाजिक समानता पर बल दिया गया। अथवा में जो प्रश्न है रीतिकाल की विशेषताएं, इसके अंतर्गत नंबर एक, रीतिकाल के कवियों में श्रृंगार के संयोग और वियोग की प्रधानता थी। और दूसरा, आश्रयदाताओं को प्रभावित करने के लिए इस युग के कवियों ने काव्य में चमत्कारपूर्ण काव्य की रचना की। यहाँ पर नोट में कहा गया है कि अन्य सटीक विशेषताएं लिखने पर स्वविवेक से अंक प्रदान किए जाएं, यानी इन विशेषताओं के अलावा आप अन्य सटीक विशेषताएं लिखते हैं तब भी आपको दो अंक मिलेंगे। प्रश्न क्रमांक सात है, सूरदास अथवा नागार्जुन की काव्यगत विशेषताएं निम्न बिंदुओं पर लिखिए। दो रचनाएं और भाव पक्ष। सूरदास की प्रमुख रचनाएं सूरसागर, साहित्य लहरी, सूरसारावली और काव्यगत विशेषताएं यानी भाव पक्ष। इसके अंतर्गत श्री कृष्ण की बाल लीलाओं के गायक सूरदास जी के काव्य में भक्ति, वात्सल्य और श्रृंगार की त्रिवेणी प्रवाहित हुई है। दूसरी विशेषता लिख सकते हैं, वह वात्सल्य का कोना कोना झांक आए हैं। साथ ही कहा गया है कि अन्य सटीक विशेषताएं लिखने पर स्वविवेक से अंक प्रदान किए जाएं। तो अगर आप इनके अलावा भी कोई अन्य विशेषताएं लिखते हैं जो कि सही है तो आपको दो अंक पूरे मिलेंगे। अथवा नागार्जुन की रचनाएं हैं युगधारा, सतरंगे पंखों वाली और तुमने कहा था। इसकी काव्यगत विशेषताएं भाव पक्ष में नागार्जुन की दृष्टि यथार्थवादी रही है। आपने शोषितों के प्रति सहानुभूति एवं शोषण के प्रति विद्रोह का स्वर व्यक्त किया है। आपके काव्य में प्रकृति साकार हो उठी है। कला पक्ष, नागार्जुन ने बोलचाल की खड़ी बोली में काव्य रचना की है। सरलता, सुबोधता, स्पष्टता एवं मार्मिकता की प्रमुखता है। आपने छंदबद्ध एवं छंद मुक्त दोनों प्रकार के काव्य की रचना की है। प्रश्न क्रमांक आठ है, कवि आत्मकथा लिखने से क्यों बचना चाहता है अथवा परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष के टूट जाने के लिए कौन से तर्क दिए?
तो उत्तर है, कवि आत्मकथा लिखने से इसलिए बचना चाहते हैं क्योंकि उनके जीवन में कुछ भी ऐसा नहीं है जिसे दूसरों को बताया जाए। वे स्वयं को सामान्य व्यक्ति मानते हैं। वे आत्मकथा लिखकर अपना उपहास नहीं कराना चाहते हैं। उनका जीवन दुखों और आघातों से पूर्ण रहा है, इसलिए वे उन्हें याद करना नहीं चाहते हैं। अथवा में जो प्रश्न है उसका उत्तर है, परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष टूटने पर तर्क दिए कि प्रभु राम ने धनुष को नया समझा, लेकिन वह पुराना और जर्जर था, उसे हाथ लगाते ही टूट गया। इस धनुष के टूट जाने पर कोई लाभ या हानि नहीं हुई है, इसलिए क्रोध करना अच्छा नहीं है। प्रश्न क्रमांक नौ है, कविता का शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया है अथवा संगतकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाह रहा है? प्रश्न क्रमांक नौ, कविता का शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया है? इसका उत्तर है, कवि क्रांति लाने के लिए लोगों को उत्साहित करना चाहते हैं। बादलों में भीषण गति होती है, उसी से वह संसार के ताप हरता है। कवि ऐसी ही गति, ऐसी ही भावना और शक्ति चाहता है। बादल का गर्जना लोगों के मन में परिवर्तन करने का उत्साह भर देता है, इसलिए कविता का शीर्षक उत्साह रखा गया है। इसके अथवा में प्रश्न है, संगतकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाह रहा है? इसका आदर्श उत्तर है, संगतकार के माध्यम से कवि ने सभी सहयोगी कलाकारों, गायकों, वादकों, प्रकाश व्यवस्था करने वाले, मंच सज्जा करने वालों आदि की ओर संकेत किया है। ये पर्दे के पीछे रहकर अपना सहयोग करते हैं, ये लोगों की नज़र में नहीं आते हैं, इसलिए महत्वपूर्ण होते हुए भी कार्य की सफलता का श्रेय इनको नहीं मिल पाता है। ये औरों को उठाने, सफल बनाने में पूरी लगन से कार्य करते हैं। प्रश्न क्रमांक दस है, खंड काव्य की दो विशेषताएं लिखिए। खंड काव्य की विशेषताएं इस प्रकार। नंबर एक, खंड काव्य में मानव के किसी एक पक्ष का चित्रण होता है। दूसरा, इसमें एक ही छंद का प्रयोग होता है। इन दो विशेषताओं के अलावा अन्य सटीक विशेषताएं लिखने पर भी दो अंक परीक्षक द्वारा प्रदान किए जाएंगे। अथवा में प्रश्न है, श्रृंगार रस किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। तो उत्तर है, नायक नायिका के सौंदर्य तथा प्रेम संबंधी परिपक्व अवस्था को श्रृंगार रस कहते हैं। उदाहरण है, एक पल मेरे प्रिया के दृग पलक थे, उठे ऊपर सहज नीचे गिरे, चपलता ने इस विकम्पित पुलक से दृढ़ किया मानो प्रणय संबंध था। तो इस तरह परिभाषा के अलावा एक उदाहरण लिखने पर पूरे दो अंक प्रदान किए जाएंगे। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, चौपाई छंद को परिभाषित करते हुए उदाहरण सहित लिखिए। तो चौपाई छंद की परिभाषा है, मात्रिक छंद चौपाई चार पंक्तियों का होता है और इसकी प्रत्येक पंक्ति में सोलह मात्राएं होती हैं। उदाहरण है, मंगल भवन अमंगल हारी, दरहु दशरथ अजिर बिहारी।
तो परिभाषा के अलावा कोई एक उदाहरण लिखने पर दो अंक प्रदान किए जाएंगे। अथवा में प्रश्न है, अन्योक्ति अलंकार किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। तो अन्योक्ति अलंकार की परिभाषा है, जहां प्रस्तुत के माध्यम से अप्रस्तुत का अर्थ ध्वनित हो वहां अन्योक्ति अलंकार होता है। उदाहरण है, माली आवत देख कर कलियन करी पुकार, फूले फूले चुन लिए काल हमारी बार। तो परिभाषा के अलावा एक उदाहरण जो कि इससे अलग भी हो सकता है, सटीक उदाहरण लिखने पर दो अंक प्रदान किए जाएंगे। प्रश्न क्रमांक बारह है, कहानी और उपन्यास में कोई दो अंतर लिखिए। तो कहानी और उपन्यास में अंतर, कहानी छोटे आकार की होती है जबकि उपन्यास बड़े आकार के होते हैं। दूसरा, कहानी में जीवन का आंशिक चित्रण होता है जबकि उपन्यास में जीवन का वृहद चित्रण होता है। उपरोक्त अंतर के अलावा अन्य सटीक अंतर लिखने पर भी अंक दिए जाएंगे। अथवा में प्रश्न है, रेखा चित्र और संस्मरण में कोई दो अंतर लिखिए। तो रेखा चित्र और संस्मरण में अंतर, रेखा चित्र प्रसिद्ध व्यक्ति के विषय पर नहीं लिखा जाता है जबकि संस्मरण प्रायः प्रसिद्ध व्यक्ति के विषय पर ही लिखा जाता है। दूसरा, रेखा चित्र काल्पनिक भी हो सकता है जबकि संस्मरण में तटस्थ दृष्टि होनी चाहिए। तो उपरोक्त दो अंतर के अलावा भी अन्य सटीक अंतर लिखते हैं तो दो अंक प्रदान किए जाएंगे। प्रश्न क्रमांक तेरह है, यशपाल अथवा मन्नू भंडारी जी का साहित्यिक परिचय निम्न बिंदुओं पर लिखिए। नंबर एक, दो रचनाएं और भाषा शैली। तो यशपाल अथवा मन्नू भंडारी में से किसी एक का, तो यहाँ यशपाल की रचनाएं हैं ज्ञानदान, तर्क का तूफान, धर्मयुद्ध, पिंजरे की उड़ान, वादुलिया, फूलों का कुर्ता। भाषा शैली, यशपाल जी ने जनसामान्य की व्यवहारिक भाषा में साहित्य रचना की है। उन्होंने तत्सम तथा तद्भव शब्दों को आवश्यकतानुसार अपना लिया है। उनकी भाषा में सहजता, ओज, माधुर्य या लालित्य एवं प्रवाह आदि गुण सर्वत्र दिखाई देते हैं। यशपाल जी ने वर्णनात्मक, संवादात्मक, भावात्मक, विवेचनात्मक, हास्य, व्यंग आदि शैलियों को अपनाया है। अथवा में मन्नू भंडारी, इनकी रचनाएं हैं एक प्लेट सैलाब, मैं हार गई, यही सच है। इनकी भाषा शैली, मन्नू भंडारी के व्यक्तित्व की तरह उनकी भाषा में भी सहजता, व्यवहारिकता, स्पष्टता, भावाभिव्यक्ति पाया जाता है। मन्नू भंडारी ने भी विषय के अनुरूप शैली को अपनाया है। भावात्मक, वर्णनात्मक, संवाद, व्यंग्यात्मक आदि शैलियों को अपनाया है। प्रश्न क्रमांक चौदह है, सेनानी ना होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे? तो उत्तर है, सेनानी ना होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन इसलिए कहते हैं क्योंकि उसके मन में देशभक्ति की भावना कूट कूट कर भरी हुई थी। अमर सपूत सुभाष चंद्र बोस के प्रति आदर और सम्मान का भाव भरा था। अथवा में प्रश्न है, इस आत्मकथ्य में लेखिका के पिता ने रसोई को भटियार खाना कहकर क्यों संबोधित किया है?
तो उत्तर है, लेखिका के पिता मानते थे कि लड़कियों को घर की रसोई के कार्य में लगाने से उनकी क्षमता, प्रतिभा और योग्यता हीन हो जाती है। वे रसोई के स्वाद अस्वाद के चक्कर में पड़कर अपनी प्रतिभा का नाश कर लेती हैं। इसलिए लेखिका के पिता रसोई को भटियार खाना कहते थे। प्रश्न क्रमांक पंद्रह है, सहनाई की दुनिया में डुमराव को क्यों याद किया जाता है? इसका उत्तर है, सहनाई बजाने में जो रीड नरकट एक प्रकार की घास से बनाई जाती है, वह मुख्यतः सोन नदी के किनारों पर पाई जाती है। दूसरा बिंदु है, सहनाई बजाने में महारत हासिल करने वाले उस्ताद बिस्मिल्लाह खां साहब का जन्म स्थान भी है, इसलिए सहनाई की दुनिया में डुमराव को याद किया जाता है। इसका अथवा में प्रश्न था, वास्तविक अर्थों में संस्कृत व्यक्ति किसे कहा जा सकता है? उत्तर है, एक संस्कृत व्यक्ति किसी नई चीज की खोज करता है, जिस व्यक्ति की बुद्धि ने अथवा उसके विवेक ने किसी भी नए तथ्य का दर्शन किया, वह व्यक्ति ही वास्तविक संस्कृत व्यक्ति है। प्रश्न क्रमांक सोलह है, निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। इसमें पहला है खून पसीना एक करना और दूसरा है दाल ना गलना। तो खून पसीना एक करना, इसका अर्थ है बहुत परिश्रम करना। उदाहरण दिया हुआ है, बाबूजी यह छोटा सा मकान मैंने खून पसीना एक करके बनाया है। आप इसके अलावा भी कोई अन्य वाक्य बना सकते हैं। दूसरा है दाल ना गलना, अर्थात सफल ना होना। देवेश ने नकल करने का बहुत प्रयत्न किया, किंतु सजग निरीक्षकों के कारण उसकी दाल नहीं गली। इसके अलावा भी आप कोई अन्य वाक्य बना सकते हैं। इसके अथवा में प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों का समास विग्रह कर समास का नाम लिखिए, पंचवटी और नीलांबर। तो पंचवटी, इसका समास विग्रह है पांच वट वृक्षों का समूह, इसमें द्विगु समास है। और दूसरा नीलांबर, नीलांबर का समास विग्रह है नीला है जो अंबर, यहाँ पर कर्मधारय समास है। प्रश्न क्रमांक सत्रह है, भोलानाथ और उसके साथियों के खेल और खेलने की सामग्री आपके खेल और खेलने की सामग्री से किस प्रकार भिन्न है? तो उत्तर है, भोलानाथ के खेल और खेलने की सामग्री आंचल की है, उसके खेलने की सामग्री भी उसी समय की है। वे पेड़, पत्तों, गीली मिट्टी, कनस्तर, मिट्टी के बर्तन, पत्थर, घर के सामान से खेलते थे और आनंद लेते थे। आज का समय बदल गया है, आज cricket, hockey, computer, video game आदि का प्रचलन हो गया है। इसके अथवा में प्रश्न है कि लेखक ने अपने आप को हिरोशिमा के विस्फोट का भोक्ता कब और किस तरह महसूस किया?
तो उत्तर है, समाचार पत्रों के माध्यम से लेखक को हिरोशिमा बम विस्फोट की जानकारी थी। एक दिन सड़क पर घूमते देखा कि एक जले हुए पत्थर पर एक लंबी उजली छाया है। उससे लेखक ने सोचा कि विस्फोट के समय वह कोई खड़ा होगा और विस्फोट से बिखरे रेडियोधर्मी पदार्थों की किरणें आसपास आगे बढ़ गईं, उन्होंने पत्थर को जला दिया। इस तरह समस्त त्रासदी पत्थर पर अंकित हो गई। लेखक इस प्रकार हिरोशिमा विस्फोट का भोक्ता बन गया। विद्यार्थियों, प्रश्न क्रमांक 18 से ये सभी तीन अंक वाले प्रश्न हैं। इनमें पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। यहाँ पद्यांश दिया हुआ है, हमारे हरि हारिल की लकड़ी, मन क्रम वचन नंद नंदन उर यह दृढ़ करी पकरी, जागत सोवत स्वप्न दिवस निसी, कान्ह कान्ह जकरी, सुनत जोग लागत है ऐसी ज्यों करुई ककरी, सु तो व्याधि हमको ले आए देखी सुनी ना करी, यह तो सुर तिनहि ले सौंपो जिनके मन चकरी। इसका अथवा जो दूसरा पद्यांश है, मधुप गुना गुना कर कह जाता कौन कहानी यह अपनी, मुरझाकर गिर रही पत्तियां देखो कितनी आज घनी, इस गंभीर अनंत नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास, यह लोग करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास। तो ये दो में से किसी एक पद्यांश का सप्रसंग व्याख्या करना है। तो पहला वाला जो पद्यांश है, हमारो हरि हारिल से लेकर के जिनके मन चकरी। संदर्भ, पाठ का नाम है पद और इसके कवि है सूरदास। प्रसंग है, जब उद्धव गोपियों को कृष्ण को भूल जाने को कहते हैं तो गोपियां बेचैन होकर उद्धव को बताती हैं कि हम श्री कृष्ण को नहीं भूल पाएंगे। व्याख्या, यहाँ पर व्याख्या पूरी दी हुई नहीं है। कहा गया है कि उक्त पद्यांश की सटीक व्याख्या लिखने पर स्वविवेक से अंक प्रदान किए जाएं। विद्यार्थियों, इसमें संदर्भ, कवि का नाम, प्रसंग आदि लिखने पर अलग-अलग अंक दिए जाते हैं। दूसरा जो है, मधुप गुनगुनाकर से लेकर व्यंग मलिन उपहास, इसके पाठ का नाम है आत्मकथ्य और कवि का नाम है जयशंकर प्रसाद। प्रसंग, यहाँ कवि जयशंकर प्रसाद अपने अनुभव अभिव्यक्त कर रहे हैं। व्याख्या यहाँ पर भी नहीं दी हुई है। सटीक व्याख्या लिखने पर स्वविवेक से अंक प्रदान किए जाएं, यह परीक्षक के लिए निर्देश दिया गया है। प्रश्न क्रमांक 19 है, निम्नलिखित गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या लिखिए। तो ये गद्यांश यहाँ दिया हुआ है, मूर्ति संगमरमर की थी, टोपी की नोक से कोट के दूसरे बटन तक कोई दो फुट ऊंची, जिसे कहते हैं बस्ट।
और सुंदर थी। नेताजी सुंदर लग रहे थे, कुछ कुछ मासूम और कमसिन फौजी वर्दी में। मूर्ति को देखते ही दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो वगैरह याद आने लगते थे। इस दृष्टि से यह सफल, इस दृष्टि से यह सफल और सराहनीय प्रयास था। दूसरा जो गद्यांश है, यह पितृगाथा मैं इसलिए नहीं गा रही कि मुझे उनका गौरव गान करना है, बल्कि मैं तो यह देखना चाहती हूँ कि उनके व्यक्तित्व की कौन सी खूबी और खामियां मेरे व्यक्तित्व के ताने बाने में गुथी हुई हैं, या कि अनजाने अनचाहे किए उनके व्यवहार ने मेरे भीतर किन ग्रंथियों को जन्म दे दिया। तो ये दो गद्यांश हैं, इनकी सप्रसंग व्याख्या करना है। इसमें जो मूर्ति संगमरमर, जिसमें कि नेताजी सुभाष के बारे में कहा गया है, संदर्भ में हम लिखेंगे पाठ का नाम नेताजी का चश्मा और इसके जो लेखक हैं स्वयं प्रकाश। यहाँ पर कस्बे के चौराहे पर नगरपालिका द्वारा लगाई गई सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा के बारे में बताया गया है और व्याख्या इसमें कहा गया है कि सटीक व्याख्या लिखने पर पूरे अंक प्रदान किए जाएंगे। इसी तरह जो दूसरा गद्यांश है, यह पितृगाथा से लेकर ग्रंथियों को जन्म दे दिया। पाठ का नाम है एक कहानी यह भी, लेखक का नाम है मन्नू भंडारी। प्रसंग है, इसमें लेखिका जानना चाहती हैं कि उनके व्यक्तित्व पर उनके माता-पिता द्वारा किए गए व्यवहार का क्या प्रभाव पड़ा। यहाँ पर भी गद्यांश की व्याख्या नहीं की गई है। अनुच्छेद लेखन, प्रश्न क्रमांक 20 है, मीठी बोली का महत्व विषय पर अनुच्छेद लिखिए अथवा बढ़ती महंगाई के संबंध में ग्राहक और किराना दुकान के मालिक के मध्य संवाद लिखिए। यह भी 3 अंक का प्रश्न है। अभिव्यक्ति आपको अपनी करनी है तो आप अपने हिसाब से लिखेंगे मीठी बोली का महत्व। संवाद लेखन में भी एक दुकानदार और ग्राहक के मध्य संवाद आपको लिखना है, जिसमें बढ़ती महंगाई के बारे में आप चर्चा करेंगे। तो कम से कम तीन-तीन वाक्य आप लिखेंगे तो 3 अंक पूरे प्रदान किए जाएंगे। इसके बाद है अपठित गद्यांश, प्रश्न क्रमांक 21। अपठित गद्यांश में यह आपकी पाठ्यपुस्तक का गद्यांश नहीं होता है, किसी अन्य पुस्तक से लिया गया अंश होता है। तो यहाँ पर एक गद्यांश दिया गया है, कभी-कभी लक्ष्य बहुत दूर दिखाई देता है, संदेह होने लगता है कि इस लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे या नहीं। कई बार लक्ष्य प्राप्ति के लिए अनेक प्रयास करने पर भी असफलता मिलती है, इससे मन में निराशा का भाव जागृत हो जाता है। निराशा से प्रसन्नता और शांति नष्ट हो जाती है। आशा उत्साहित करती है, निराशा का भाव अकेले नहीं आता, उसके साथ हीनता की भावना का जन्म होता है। असुरक्षा का भाव आता है, तनावों का बवंडर आ जाता है, मन उत्साहहीन हो जाता है। मन में निराशा नहीं, आशा को बसाना चाहिए। जो लोग जीवन में आशावादी रहते हैं वही विपरीत परिस्थितियों में भी लक्ष्य प्राप्ति में सक्षम हो सकते हैं। अब इस गद्यांश पर आधारित प्रश्न दिए गए हैं कि गद्यांश का शीर्षक लिखें। दूसरा है निराशा का भाव जागृत क्यों होता है और मन में आशा का भाव क्यों बनाए रखना चाहिए। तो यहाँ पर जो शीर्षक दिया हुआ है आशा का भाव, और दूसरे प्रश्न का उत्तर है, निराशा का भाव क्यों जागृत होता है? तो लक्ष्य प्राप्ति के लिए किए गए प्रयासों के बाद भी असफल हो जाने के कारण मन में निराशा का भाव जागृत होता है। विद्यार्थियों, गद्यांश में ही इन प्रश्नों के उत्तर दिए होते हैं। जैसे इसमें आशा के बारे में कहा गया है तो हमने शीर्षक के रूप में आशा को चुना। तो इस तरह से आप गद्यांश से ही इन प्रश्नों के उत्तर ढूंढ सकते हैं। दूसरा जो गद्यांश है, अपठित गद्यांश, श्रम होता सबसे अमूल्य धन, सब जन खूब कमाते, सब असंक रहते अभाव से, सब इच्छित सुख पाते, राजा प्रजा नहीं कुछ होता, होते मात्र मनुज ही, भाग्य लेख होता न मनुज का, होता मरकट भुज ही। इसमें जो पहला प्रश्न है, इस पद्यांश का शीर्षक लिखिए। तो यहाँ चूंकि श्रम के बारे में कहा गया है इसलिए हम शीर्षक लिखेंगे श्रम का महत्व। दूसरा प्रश्न है, श्रम को कवि ने कैसा धन कहा है? तो श्रम अमूल्य धन होता है, अमूल्य धन कहा है अर्थात जिसका कोई मूल्य ना हो। और तीसरा प्रश्न है, राजा प्रजा नहीं कुछ होता से कवि का क्या आशय है? तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि राजा प्रजा ना होने से कवि का तात्पर्य है संसार में किसी भी प्रकार की ऊंच नीच का भेदभाव ना हो, ना कोई बड़ा हो ना ही कोई छोटा हो। इस तरह से आप इन प्रश्नों का उत्तर लिखेंगे तो तीन तीन अंक आपको पूरे मिलेंगे। अगला प्रश्न है, नगर पालिका अध्यक्ष को मोहल्ले की नियमित सफाई के संबंध में आवेदन पत्र लिखिए अथवा अपने मित्र को अपने भाई की शादी में सम्मिलित होने के लिए पत्र लिखिए। तो नगर पालिका अध्यक्ष को मोहल्ले की सफाई के बारे में जो पत्र आप लिखते हैं इसे औपचारिक पत्र कहते हैं। इसमें संबोधन लिखने पर आपको एक अंक, विषय लिखने पर एक अंक, पत्र का मुख्य भाग लिखने पर एक अंक और अंत में आवेदक तथा पत्र का समापन जिसमें प्रेषक, स्थान, दिनांक आदि लिखने पर एक अंक। तो इस प्रकार पत्र लेखन में पत्र के अलग-अलग भाग पर अंक प्रदान किए जाते हैं। तो आप ये ध्यान रखें, समुचित संबोधन हो, फिर विषय लिखिए, विषय लिखने के बाद पत्र का मुख्य भाग और अंत में समुचित समापन होना चाहिए। अनौपचारिक पत्र जो कि आप मित्र को या अपने किसी परिचित संबंधी को लिखते हैं, तो इसमें भी संबोधन लिखने पर एक अंक, पता लिखने पर, चूंकि अनौपचारिक पत्र में पता ऊपर लिखा जाता है इसलिए उस पर एक अंक, पत्र का मुख्य भाग लिखने पर एक अंक और समापन, प्रेषक, स्थान, दिनांक लिखने पर एक अंक। इस तरह से अंक विभाजन किया जाता है। प्रश्न क्रमांक तेईस है, दिए गए विषयों में से किसी एक विषय पर सारगर्भित निबंध रूपरेखा सहित लिखने पर तथा विषयानुसार उचित शब्दावली के प्रयोग, प्रस्तावना, विषय विस्तार एवं उपसंहार लिखने पर स्वविवेक से मूल्यांकन अंक प्रदान किए जाएं। इसमें जो निबंध के विषय दिए गए हैं, विषय देख लेते हैं। निम्नांकित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध रूपरेखा सहित लिखिए।
इसमें पर्यावरण प्रदूषण, वर्तमान समय में कंप्यूटर की उपयोगिता, विज्ञान की प्रगति का मानव जीवन में महत्व और जीवन में खेलों का महत्व। तो निबंध भी जब आप लिखें तो रूपरेखा सहित लिखें, अर्थात इसमें प्रस्तावना हो, मुख्य भाग हो और अंत में उपसंहार हो। इस सब पर अलग-अलग अंक प्रदान किए जाते हैं। तो विद्यार्थियों, इस प्रकार आज की यह जो मार्किंग स्कीम या अंक योजना है, यह माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा गत वर्ष के प्रश्न पत्र पर आधारित Model Answer या मार्किंग स्कीम है। तो आशा है आज का यह वीडियो तथा इसमें बताए गए प्रश्न एवं उनके उत्तर आपके आगामी बोर्ड परीक्षा के लिए उपयोगी सिद्ध होंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अपने सहपाठियों से शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह परीक्षा उपयोगी जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।